नमस्कार, आप देख रहे हैं Glibs.in और मैं हूं आपके साथ खुशबू। धनतेरस से दिवाली की शुरुआत हो चुकी है। कपड़े, गहने, बर्तन और सुख साधनों के साथ मिठाइयां भी बाजार की रौनक है। मिठाइयों के बाजार में सरगर्मी तो है, लेकिन खाद्य विभाग अपने काम में ढीला रवैया इख्तियार किए हुए हैं। नतीजा ये है कि बिना जांच के मिठाइयां हर गली मोहल्लों में धड़ल्ले से बिक रही है और लोगों की सेहत भगवान भरोसे है।
दिवाली की रौनक के बीच तरह तरह के मीठे नमकीन और पकवान त्यौहार का मज़ा दोगुना कर रहे हैं, लेकिन इन्हें खरीदकर खाने की तैयारी में यदि आप हैं तो ज़रा रुक जाइए। क्या पता आपके हिस्से में बिना जांची परखी बासी मिठाई आ जाए और आपके त्यौहार का मज़ा किरकिरा कर दे। जी हाँ, क्योंकि बाजार की रौनक ये मिलावटी मिठाइयाँ भी है, जिनसे आपको सजग रहना चाहिए। ये हम नहीं कह रहे हैं, दरअसल आंकड़ों में मिठाइयों में मिलावट खोरी 50% तक पार कर चुकी है। खाद्य और औषधि प्रशासन के आंकड़े कह रहे हैं कि पिछले 4 साल में खाद्य विभाग ने 1859 सैंपल लिए, जिनमें 864 सैंपल मानक पर खरे नहीं उतरे। वहीं 48% सैंपल फेल पाए गए हैं।
दिवाली के उपलक्ष्य में पूरे प्रदेश से जो है करीब 10 तारीख से आज दिनांक तक जो है 116 सैंपल जो है विभिन्न कैटेगरी के जो है जांच के लिए प्राप्त हुए हैं। जो जांच प्रक्रिया जिनकी चल रही है, जिसमें खोए की मिठाइयाँ हैं, लड्डू वगैरह हैं, तेल, घी, बेसन वगैरह, जो सारी फूड कैटेगरी होती हैं वो सारे सैंपल्स हैं।
वहीं दूसरी ओर विभाग की लैब में सैंपल आने के बाद रिपोर्ट तैयार होने में लगभग 20 दिन का समय लग जाता है। तब तक मिठाइयाँ बिक चुकी होती है। इस देरी का कारण पूछने पर विभाग के खाद्य विश्लेषक ने कुछ इस तरह जवाब दिया।
इसमें करीब करीब 2 हफ्ता कम से कम लग जाता है और प्रक्रिया जो रहती है हर एक आर्टिकल के लिए अलग अलग जो है पैरामीटर्स निर्धारित हैं, जो कि केंद्र सरकार द्वारा जो है खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम में उनको निर्धारित किया गया है। वो सारे पैरामीटर्स के हिसाब से इनकी जांच होती है।
बात यहाँ खत्म नहीं होती, बल्कि पकड़ा गया कोई व्यापारी जेल नहीं गया, मामूली जुर्माने पर ही छोड़ दिया गया। आशंका ये भी है कि इन गतिविधियों में अफसरों की मिलीभगत पाई जाती है। हालांकि खाद्य विभाग के आला अधिकारी अपने काम में कहीं चूक नहीं मानते।
दंड प्रावधान में यदि नमूना जो है सब स्टैंडर्ड होता है, मिसब्रांडेड होता है या अनसेफ होता है, तो जो खाद्य सुरक्षा अधिकारी रहता है उसका एक अभियोजन पत्र बना करके माननीय न्यायालय में उसको प्रस्तुत करता है और दंड प्रक्रिया जो भी है फिर वो माननीय न्यायालय के द्वारा जो है वो निर्धारित की जाती है कि इसमें कितना फाइन लगेगा और इसमें सज़ा होना है, जो भी है वो निर्धारित माननीय न्यायालय के द्वारा किया जाता है।
खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2011 की धारा 50 में 25,000 रुपये जुर्माना और बगैर लाइसेंस के खाद्य कारोबार करते पाए जाने पर खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम की धारा 63 के अंतर्गत 6 महीने की सज़ा और 5 लाख रुपए जुर्माना तय किया गया है। इसके अलावा मिस ब्रांडिंग पर 3 लाख रुपए जुर्माना, सब स्टैंडर्ड पर 5 लाख रुपए जुर्माना और भ्रामक विज्ञापन पर 10 लाख रुपए जुर्माना लगाया जाता है और साथ ही अनहाइजीनिक और अनसेफ चीज़ें बेचने पर 1 लाख रुपए जुर्माने के साथ आजीवन कारावास तक की सज़ा दी जाती है।
अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग हैं। किसी में फ़ाइन है 2 लाख, किसी में 5 लाख फ़ाइन है, किसी में 6 महीने की सज़ा है, किसी में 7 साल की सज़ा है। तो अकॉर्डिंग टू ऑफेंस वो माननीय न्यायालय के द्वारा निर्धारित किया जाता है।
तो ज़रा संभल कर, प्रशासन की लापरवाही और आपकी जीभ का जायका कहीं त्यौहार का मज़ा न किरकिरा कर दे।
For more information, log on to www.glibs.in.